नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आयुर्वेदिक DR Mukul sharma। दोस्तों, आज हर इंसान का एक ही सवाल है कि क्या हम ज्यादा हस्तमैथुन कर कर हमारी शादी के बाद हमारे साथ क्या होगा? बिल्कुल होना भी चाहिए। अगर कोई व्यक्ति ज़्यादा हस्तमैथुन करता है, बहुत ज़्यादा मात्रा में करता है, तो उनके साथ क्या होगा आगे चलकर, वो आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो को अंत तक देखेगा और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, बात यह है कि अगर आप ज़्यादा मात्रा में कम उम्र में अगर हैंड प्रैक्टिस कर लेते हो तो आप अपनी लाइफ को एक नरक कह सकते हैं, आप अपनी लाइफ को बर्बाद कर रहे हैं। बचाए कैसे, वो आपको मैं इस वीडियो में डिटेल में बताऊंगा, तो इसलिए ध्यान से सुनिएगा कैसे। दोस्तों, अगर आप लंबे समय तक लगातार हैंड प्रैक्टिस करते हैं तो आपको सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है नाइटफॉल की। अब इसकी वजह से क्या होता है, आपके स्पर्म कम हो जाते हैं, वीर्य पतला हो जाता है, सेक्सुअल इच्छाएं, डिजायर सब कम हो जाती है। जब आप शादी करने जाते हो तो आप एक दो महीने तो फिर भी आपको अच्छा लगता है कि हाँ बहुत हम बाहुबली हैं, अच्छे कर रहे हैं, रोज कर रहे हैं, तीन चार बार कर रहे हैं, लेकिन जैसे एक दो महीने बीतते हैं उसके बाद क्या, कई लोग तो एक दो महीने क्या एक दिन नहीं टिक पाते हैं। लेकिन जितने भी लगभग पेशेंट हैं, जितने भी प्रॉब्लम से क्रिएट इस हस्तमैथुन के कारण इन ये प्रॉब्लम्स आती हैं, लगभग एक से दो महीने बाद वो ढह जाते हैं। उनके बाद उसके बाद उनकी हालत बिल्कुल ख़राब। इसके लिए आपको क्या करना चाहिए हर चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। क्या होता है कि अगर आप ज़्यादा हैंड प्रैक्टिस कर लोगे तो आप कभी अपनी शादीशुदा लाइफ को अच्छी तरीके से खुशहाल जीवन में आप व्यतीत नहीं कर सकते हो। आप गलत रास्ता चुनने लग जाएंगे फिर आगे चलकर बिना सोचे समझे। आजकल जो इंसान आज के टाइम कर रहा है वो मैं चीज़ें आपको बता रहा हूँ, क्या नहीं करना चाहिए वो भी मैं बताऊंगा। क्या कर रहे हैं अब उनको क्या होता है, शादी के बाद उनकी लाइफ है उनको एक तरीके से ख़त्म होती सी हुई दिखती है कि हाँ अब ना वो सेक्स कर पा रहे हैं, ना अपनी वाइफ को संतुष्ट कर पा रहे हैं। तो वो क्या करते हैं, मैन फोर्स वियाग्रा की तरफ जाते हैं। कुछ महीने अब मैन फोर्स वियाग्रा खाएंगे, उसके बाद क्या, कुछ नहीं, मैन फोर्स वियाग्रा भी काम करना बंद कर देगी। फिर हैवी डोज के इंजेक्शन लगवाते हैं, उसके बाद वो भी काम करना बंद। फिर आयुर्वेद के पास जाते हैं और आयुर्वेद लेता है टाइम उसके ऊपर, क्योंकि आपका शरीर पूरी तरीके से खोखला हो चुका होता है उस टाइम तक। आयुर्वेद में आप एक दो एक एक महीने हर जगह माथा मारते हो और आप कहते हो रिजल्ट नहीं मिलता। दोस्तों, अगर आपने अपने शरीर को पूरी तरीके से पहले हैंड प्रैक्टिस से खोखला किया, फिर बहुत हैवी डोज की एलोपैथिक दवाइयों से खोखला किया, तो आप एक महीने में रिकवर नहीं हो सकते हो। आपको महीने लगे हैं कम से कम तीन से चार सिर्फ रिकवर होने में। याद रखिए इस चीज को। आप अगर जल्दबाजी में ठीक होना चाहते हो, आप, क्योंकि आपको लत लग चुकी है मैन फोर्स वियाग्रा की। जो भी ये वीडियो देख रहा है, जिसने भी आज तक मैन फोर्स वियाग्रा खाई है, वो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं, अब तक जितनी खाई है उतनी तो ठीक, आगे हाथ ही मत लगाना, बर्बाद हो जाओगे। ये रिक्वेस्ट नहीं है, चेतावनी है आप सभी को, बर्बाद हो जाओगे। मैन फोर्स वियाग्रा और टाडाफिल नाडाफिल जैसी कोई भी आपने गोलियां खाई हैं तो एलोपैथिक सेक्सुअल प्रॉब्लम्स के लिए, मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं, जो हो गया गलती हो गई, उस पर आप आयुर्वेदिक दवाई लेकर ठीक हो सकते हैं, परमानेंट हो सकते हैं। लेकिन वही है, चोरी करने के बाद आप और सीना चोरी कर रहे हो, यानी कि आपने अपने शरीर को बर्बाद कर दिया एक बार के लिए, लेकिन उसको और ठोक ठोक के बर्बाद करे जा रहे हो मैनफोर्स वियाग्रा खा के। वो कहाँ कि आप ना इंसाफ है अपने आप शरीर के साथ। कुछ दिनों का मजा पूरी जिंदगी की सजा बन जाएगी आपके लिए, मेरा वादा है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं, जो हो चुका हो गया, लेकिन आप एक सही इलाज के साथ परमानेंट ठीक हो सकते हैं आयुर्वेद से। प्लीज रिक्वेस्ट है सभी से, वीडियो शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, हर परफेक्ट इलाज के लिए मुझे कॉल कीजिए।